है गाईज वेलकम बैक टो माई न्यू वीडियो गाईज आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है गाईज जो लोग म्यूआ 12 और एंड्रोइड 10 टैन म्यूआ 12 और एंड्रोइड 10 बेस रूम का जो भी इंतजार कर रहे थे कि कब पोट हो रहों पोट किती रूम और इस बार उन्होंने केवल आठ छे आठ दिंग में म्यूआ 12 की जो श्यूमी डॉट यू रूम थी भीटा 27 अपरिल वाली उसको पोट कर रहा है रेड्मी नोट 5 प्रो के लिए जो गाईज इसमें बहुत सारे इसूस है ठीक है लेकिन उन्हों सब का भी फिक्स उन्होंने दिया है जो की काफी अच्छी बात है और एक स्टेबल उसके बाद बन जाती है ठीक है तो गईस में सबसे पहले बता दूं कि इसमें आपको एंड्रेट 10 मिलता है सेक्रिटी पैसलियर 5 अपरेल का मिलता ठीक है थोड़ा पुराना है यानि पूराने मंद का है लेकिन कोई प्रोब्लम नहीं है सबसे पहले मैं बता दूं कि आप इस इंस्टलेशन प्रोसेस को इस रूम की इंस्टलेशन प्रोसेस को मिस मत करना ठीक है या फिस किप भी मत करना क्योंकि अगर आप इस इंस्टलेशन प्रोसेस को आप स्किप करते हो तो आपको काफ सबसे पहले चीज कि आपको इसके कैमेरा में आपको जो MIUI 12 का कैमेरा वह देखने को मिलता है विथ AI और फुरूगे ठीक है दोस्तों मैंने इसके साथ ही वैसरे और की थी जो सिरें रिकोड देख रहे हैं लेकिन वह वाइस बहुत ही कम आई थी पता नहीं क्यों तो मुझे यह दुबारा वेस ओवर करना पड़ रहा है ठीक है तो में भी थोड़ा यहाँ हो सकता है ठीक है तो यार थोड़ा चला लेन तो गाइस इसका camera मुझे थोड़ा lag ही मिला ठीक है बहुत पहले पहले lag नहीं कर रहा था लेकिन थोड़ी देर बाद थोड़ा थोड़ा करके बहुत जादा lag हो रहा है ठीक है कैमरा तो मैं रेक्मेंट करूँगा जीकेम इस्तामाल किजिए अभी के लिए और दोस्तों अगर मैं कोई camera दूसरा एपी के आपको मिलता है तो रूट के जरीए अपने प्राइव अपने सिस्टम एप्स के मैं आपको जरूर से दूँगा ठीक है दोस्तों मैं सबसे बहुत ही ज्यादा लंबा वीडियो होने वाला था लेकिन मैं कुछ आपको चीज़े बता दूँ कि मैं जो ने मियूट 11 का Android 10 वाला वीडियो किया था उसमें जो फीचर से वो सारे इसमें देखने को मिल जाते और मियूट 12 के जो फीचर से जिसे डार्क मों 2.0 हो गया फिर न्यू जेश्चर भी आपको देखने को जो Android 10 वाले है वो देखने को मिल जाते है डिक है जो काफी अच्छी बात है इसमें आप होम स्क्रीन की जो आइकन साइज है या फिर आपको आइकन अरेंजमेंट है फोर ब इसमें आपको live wallpapers मिल जा रहे है ठीक है और इसमें pubg भी आप इसमें HD में खेल पा रहे हो ठीक है हाई ग्राफिक्स पे इसमें भी कोई साइड प्रॉब्लम नहीं आ रही ठीक है फिर अब आप दूसरे features के अबारे में बात करें तो गैस इसका dual voltage काम कर रहे है ठीक है और अगर कोई और सिंपे dual 4G भी काम कर रहे है ठीक है अगर कोई सिंपे आप इंटरनेट इसमाल कर रहे हो और सेकेंडरी जीओ रखते हो तो अभी आपका जीओ का सीम जो है वो वो चलेगा perfectly calling भी ठीक तरह से हो रहे है मुझे दूस्तों इसमें प्रॉब्लम लागी कि इन्हों अब्ने रोम को ज्यादा स्मूथ करने के लिए पफोर्मस में और यहां तक किये स्क्रें रेकॉडर भी यह जो रेकॉडिंग देख हो यह मैंने एक ठरबाटी एप से करी है रेकोड़िया तो इसमें बहुत सारे आप वही सारे फीचर्व मिला थे आइकन साइज वह आप य अच्छी है दोस्तों काफी अच्छा आपको यहां पर ओप्शन देखने को मिल जा रहे हैं इसमें भी आपको कोई साथ भी प्रोब्लम नहीं आ रहा है इसमें भी आपको कोई सी दिक्कत नहीं आने वाली गाइस एक चीज़ के बारे में मैं बता दूं कि वही सारे मिले वाले तो वही मिल रहे तब वह वीवियो देख लेना Android 10 वाला भी MIUI 11 बेस और MIUI 12 का भी वेडियो देख लेना कोई सा भी पुराना बीटा पहला बीटा कावेन बनाया है वह आप जरूर से देख लेना ठीक है तो गाइस दूसरी चीज़ों के बारे में मैंने बता दिया कि आप द मैं काऊंगा पूरा लोंगो आपको शायद ही पूरा वेकप की फूर में डेटा करना पड़े लेकिन समध्दारी में समध्दारी है तो आप पूरा वेकप ले लेना ठीक है इसके अनिमेशन भी मुझे बहुत अच्छे लगे ठीक है MIUI 12 का जो अनिमेशन है तो आप यहां आप देख सकते हो कुछ जिफ फाइल आपको चाहिए सबसे पहले आपको सिस्टम यू वेंडर यू लाइट फिक्स गूगल फिक्स और सौलेड एक्स्प्लोर इस्वाइल एक्स्प्लोर इस्तामाल कर सकते दोनो जो भी आपकी मर्जी लेकिन आपको यह डाउनलोड करना है कब इससे पहले जब आप रूम चेंज करो इससे पहले आपको जो भी इस वाइल एक्स्प्लोर इस्तामाल करना हो कोई साभी आप इससे इस्तामाल करना हो उससे इंस्तामाल कर ले ठीक है डाउनलोड करके फाइल मैनेजर में रखे ठीक है नौट प्लेश्टोर से डाउनलो को और फील सबसे पहले बूट करें, और जाईए advance wipe में, मैं recommend करूँगा latest recovery, recommended a excuser रहूँगा, latest recovery systakad議 आप wipe में siye advance wipe davi cache cache data system vendor नैं इन इन 500 चीज़े, 500 छिजों को पाटिक्षों को wipe कर दीजए, malt mai fix the tool when install में जाकिए, सबसे पहले system EU और vendor EU, दोनों को flash करजे, reboot system दीजे, guys reboot system देने के पर आपका phone जो normally boot होता है, reboot करते हो, तब कैसे आपकी home screen lock screen आती है, वैसी lock screen आएगी, आपको ध्यान रखना है जब आपका phone custom recovery पर boot करो, उससे पहले आपको दो चीजे करनी है, एक आपका जो भी google account है, और me account है, दोनों को remove करना है मुझे बहुत ज्यादा धिक्कत हुई थी, क्योंकि guys, मेरा stuff हो चुका था, जब में पास्वड, सही मा रहा हो, तो सिर्फ verify पास्वड ही लिखा था, आप ठ्राइ कर लो, mobile network से या फिर wifi से, यही चीज लिखिया थी थी, फिर मैंने बहुत ही ज्यादा मेहनत करी, सबसे पहल में टाइम लगा था, ठीक है, तो ज़रा ध्यान रखना है, और फिर दोस्ता आपको क्या करना है, दोनों को install करने के बाद, reboot करना है, reboot करने के बाद, आपको फिर से recovery में जाके, mount में जाके, system और vendor दोनों को mount करना है, यानि tick करना है, ठीक है, tick होगा, तो untick कीजे और वापस में जाके, mount section में, और फिर आपको light dot, जो भी light वाली, light fix, उससे flash कर देना है, और root कर लेना है, इपने phone को, दोनों फ्लाइल को message, दो फाइलों को flash कर देजे, reboot कीजे, reboot करने के बाद, आपको ES file explorer में इस्तमाल करना है, आपको इसा भी स्तमाल कर सकती है, इसे install कीजे, root की permission दी कीजे, ठीक है, आप light fix, आपको install करेंगे, तो आपकी जो भी brightness issue है, वो fix हो जाएगा, और आप जो यह step करें, उससे me ID का issue है, वो fix हो जाएगा, ठीक है, और Google ID का भी, सबसे पहले, Google ID के भारे में बात करते, तो जो तीन apps आपने copy कर रहे थे, यह extract किया थे, उससे copy करना है, system प्राइव एप में, आपको जब ES file explorer में उपर, आपको slash का icon देखने को मिल जाता होगा, वही पे जाना है, और उससे copy करना है, system के प्राइव एप में, ठीक है, प्राइव एप में copy paste कर दीजे, अपने phone को reboot कर दीजे, Google account आपका fix हो जाएगा, फिर आप signing कर पाओगे, और र road.product.wireate जो भी है, is equal to wireate, तो उसकी मैं वह चीज दे रहा हूँ, आपको वह text copy करना है, ठीक हम नीचे comment section में होगा, pin comment, तो उससे copy करना है, build prob editor install करना है, इसकी road permission आपको देना है, और उसके नीचे लगा देना है यह चीज, और save करके reboot कर देना है, जैसे ही आप यह चीज करो आपको मिल रहा है, छोटा छोटा लेग हो रहा है, सेकेंड से, एक दो सेकेंड लेग होता है, तो guys आप इसे चला सकते हो, first boot Android 10 और MIUI 12 का, उसे port किया गया, तो bug तो होगी है, छोटे मुटे, तो काफी अच्छी room है guys, आप install कर सकते हो, as a daily driver, आप इसे चला सकते हो, इसमें क कोई सी भी दिक्कत नहीं आने वाले, तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आ तो यार वीडियो को लाइक करना, शेयर भी कर देना, और मैं बहुत जल्द वीडियो लाने वाला हूं, कि अगर आपका कोई और डिवाइस है, Redmi Note 5 ने, Redmi Note 4 है, कोई सा वीडियो रूम कैसे find करनी है, latest कैसे install करनी है, कैसे अपने आप ही सब पता कर सकते हो, तो वो वीडियो बहुत ही साधा interesting और मस्यदार होने वाला है, तो इस वीडियो के लिए भी ज़रू से रुखना, I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आ तो लाइक करना, चैनल पे न तो सब्सक्राइब करना, और वीडियो को लाइक करना, थैंक यू